नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नियोजन नीति और स्थानीयता के मुद्दे पर घिरती रही सरकार। नियोजन नीति के मुद्दे पर Jharkhand विधानसभा की कार्यवाही गुरुवार को भी बेहद ही हंगामेदार रही। सभा की कार्यवाही 11 बजे शुरू होने से पहले जहां भाजपा विधायकों ने सदन के बाहर जमकर प्रदर्शन किया, उसके बाद सदन की कार्यवाही शुरू होते ही नारेबाजी करते हुए सरकार को घेरने की कोशिश की। सदन की कार्यवाही प्रश्नकाल से शुरू हुई, जिस दौरान भाजपा विधायकों ने जमकर हंगामा मचाया। बेल में पहुंचकर भाजपा विधायक स्पीकर के नियमन को चुनौती देते नजर आए। इन सब के बीच भाजपा विधायक भानु प्रताप शाही ने विधानसभा सचिव को एक चिट्ठी सौंपकर प्रिंटेड टी शर्ट को लेकर विधानसभा द्वारा जताई जा रही आपत्ति पर नाराजगी जताई। बता दें, भाजपा विधायक भानु प्रताप शाही ने मीडिया कर्मियों से बात करते हुए कहा है कि इससे पहले भी जिस समय उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित स्थानीयता संबंधी विधेयक सदन में पास हुआ था, उस दिन मुख्यमंत्री से लेकर सत्तारूढ़ दल के सभी विधायक और मंत्री हरे रंग का रुमाल पर लिखे स्लोगन लेकर सदन में आए थे। क्या उस समय विधानसभा के नियम का पालन हुआ था? मौसम विभाग के अनुसार पश्चिम बंगाल से लेकर उड़ीसा और उत्तर तटीय आंध्र प्रदेश तक साइक्लोनिक सर्कुलेशन का क्षेत्र बना हुआ है, जिसकी वजह से शुक्रवार को Jharkhand के दक्षिणी हिस्से को छोड़कर सभी जिलों में ओले गिरने की आशंका है। इस दौरान Jharkhand के कम से कम उन्नीस जिलों में कहीं-कहीं गर्जन, वज्रपात के साथ ओलावृष्टि होगी। इसकी वजह से ग्रामीण क्षेत्रों में काफ़ी नुकसान हो सकता है। मौसम केंद्र Ranchi की ओर से गुरुवार को यह अलर्ट जारी किया गया है। साथ ही कुछ सावधानियां बरतने की सलाह भी दी गई है। मौसम विभाग ने बताया है कि इस दौरान तेज हवाएं भी चलेंगी। तेज हवाओं, वज्रपात, वर्षा और ओलावृष्टि के असर से कच्चे मकान प्रभावित हो सकते हैं। किसानों की फसलों को भी नुकसान हो सकता है। वहीं पशुधन का भी ख्याल रखने की सलाह मौसम केंद्र Ranchi की ओर से दी गई है। लोहरदगा में 17 मार्च को रोजगार मेला का आयोजन। लोहरदगा में 17 मार्च को रोजगार सह विकास मेला का आयोजन किया जाएगा। जिले के समाहरणालय मैदान परिसर में दस बजकर तीस मिनट से चार बजकर तीस मिनट तक आयोजित होगा। इसे लेकर उपायुक्त डॉक्टर बाघमारे प्रसाद कृष्ण की अध्यक्षता में बुधवार को जिला प्रशासन ने जिला स्तरीय पदाधिकारियों के साथ बैठक समाहरणालय सभागार में की गई। बैठक में पदाधिकारियों ने अपने अपने स्टॉल व अन्य प्रेजेंटेशन की जानकारी दी। बताया गया है कि मेला में जिला पशुपालन कार्यालय की ओर से स्लॉट व प्रेजेंटेशन में विभाग से संबंधित योजनाओं की जानकारी दी जाएगी। वहीं सहकारिता विभाग सहकारिता समितियों के गठन व लाभ की जानकारी देगी। इसी प्रकार जिला उद्योग केंद्र द्वारा पीएमईजीपी, नाबार्ड द्वारा किसान समितियों के गठन व कार्य, समाज कल्याण विभाग द्वारा विभागीय योजनाओं व तेजस्विनी परियोजना, आपूर्ति कार्यालय द्वारा एनएफएसएम व अन्य योजना की जानकारी दी जाएगी।
Jharkhand में ओबीसी आरक्षण तय होने के बाद ही होगा नगर निकाय चुनाव। अब Jharkhand में ओबीसी आरक्षण तय होने के बाद ही निकाय चुनाव होंगे। इसके लिए ट्रिपल टेस्ट कराया जाएगा। राज्य मंत्रिपरिषद की बैठक में बुधवार को नगर विकास विभाग व आवास विभाग के सत्रह दस दो हज़ार बाईस की सूचना को निरस्त करने का फैसला लिया गया। पिछड़ा वर्ग के लिए स्थानीय निकायों में आरक्षण के संबंध में सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के बाद यह फैसला लिया गया है। बता दें, मंत्रिपरिषद की बैठक में जिला स्तरीय पदों पर सीधी नियुक्ति में आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को 10 प्रतिशत आरक्षण देने का फैसला लिया है। पूर्व के संकल्प में संशोधन किया गया है। इसे तत्काल प्रभाव से लागू करने का फैसला भी लिया गया है। बिजली बिल का डीपीएस राशि माफ करेगी Jharkhand सरकार। राज्य की कैबिनेट ने राज्य के 42 लाख घरेलू उपभोक्ताओं के लिए फिर से वन टाइम सेटलमेंट स्कीम शुरू की है। इसमें पाँच किलोवाट तक बिजली इस्तेमाल करने वाले वैसे सभी घरेलू उपभोक्ताओं के बिजली बिल में बकाये रखने पर लगने वाले डिले पेमेंट सरचार्ज को माफ़ किया जा रहा है। सरकार करीब एक हज़ार चार पॉइंट नौ तीन करोड़ रुपए का डीपीएस माफ़ करेगी। राज्य भर के विभिन्न बिजली उपभोक्ताओं पर बयालीस सौ बासठ पॉइंट दो करोड़ रुपए का बिल बकाया है। इसमें एक हज़ार चार पॉइंट नौ तीन करोड़ रुपए डीपीएस है। बता दें, सरकार ओटीएस लाकर इस राशि को तो माफ़ करेगी तो सरकार को करीब बत्तीस सौ संतावन करोड़ रुपए बिल की वसूली भी होगी। इस बिल को किस्तों में भुगतान करने का भी प्रावधान किया गया है। डीपीएस राशि माफ करने पर इसकी भरपाई राज्य सरकार सब्सिडी के रूप में निगम को करेगी। नियुक्ति नियमावली कैबिनेट से पारित, जल्द मिलेगी नौकरी। विधायक लंबोदर महतो के ध्यानाकर्षण प्रस्ताव के जवाब में संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने साफ कहा है कि उन्नीस सौ बत्तीस आधारित स्थानीय और नियोजन नीति को सर्वसम्मति से विधानसभा से पारित कराकर राज्यपाल के माध्यम से भारत सरकार को भेजा गया है। उन्होंने कहा है कि भारत सरकार से इस पर क्या निर्णय लेती है, इसका हम लोग इंतजार नहीं कर सकते क्योंकि समय निकल जाएगा। बता दें, मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि इस बात को ध्यान में रखकर सरकार ने कैबिनेट से नई नियुक्ति नियमावली पारित करा ली है। विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए अलग अलग नियमावली बनाई गई है। विभागों से रिक्तियां भी मांगी जा रही है। बहुत विभागों से रिक्तियां की सूची भी आई है। सरकार बहुत जल्द नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने जा रही है। Ranchi और हजारीबाग में होगी रेडियो जोहार की शुरुआत। Jharkhand के दो जिलों में रेडियो जोहार की शुरुआत होने जा रही है। इसके लिए भारत सरकार ने अनुमति दे दी है। रेडियो जोहार नब्बे पॉइंट जीरो एफ एम Ranchi और नब्बे पॉइंट चार एफ एम हजारीबाग में चलेगा। यह जानकारी इसके मैनेजिंग डायरेक्टर प्रभात कुमार सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में दी है। उन्होंने कहा है कि रेडियो जोहार के माध्यम से Jharkhand के लोकल गीत, संगीत, संस्कृति, सभ्यता और यहाँ के लोकल कलाकारों को बढ़ावा दिया जाएगा।
स्वास्थ्य से संबंधित जानकारी भी दी जाएगी। वहीं कानून, शिक्षा, रोजगार भी जानकारी दी जाएगी। अभी हजारीबाग के सांसद जयंत सिन्हा से बात हुई है, उनका एक कार्यक्रम इस पर चलेगा। Ranchi के सांसद संजय सेठ से भी एक कार्यक्रम के लिए बात चल रही है। शिक्षा और स्वास्थ्य की जानकारी के लिए कई डॉक्टरों और कोचिंग संस्थानों से भी बात हुई है। मेडिकल प्रोटेक्शन एक्ट को स्वास्थ्य मंत्री ने बताया जनता प्रोटेक्शन एक्ट। Jharkhand में एक बार फिर डॉक्टरों को सुरक्षा देने वाली विधेयक चिकित्सा सेवा संस्थान निवारण विधेयक 2023 पर चर्चा तेज हो गई है। 15 मार्च को हेमंत सोरेन की कैबिनेट से इस प्रस्ताव को मंजूरी मिलते ही यह चर्चा तेज हो गई है कि क्या सेवा में लापरवाही बरतने वाले चिकित्सकों के लिए सजा के क्या प्रावधान इसमें हैं। बता दें, भारतीय जनता पार्टी के विधायक समरी लाल ने कहा है कि ज़्यादातर डॉक्टर संवेदनशील होते हैं, वह सेवा भी करते हैं, उन्हें सुरक्षा मिलना चाहिए, लेकिन जब यह विधेयक सदन में आएगा तब वह अपनी मांग रखेंगे कि सबकी सुरक्षा का प्रावधान मेडिकल प्रोटेक्शन एक्ट में हो। वहीं निर्दलीय विधायक और पूर्व मंत्री सरयू राय ने कहा है कि मेडिकल प्रोटेक्शन एक्ट के साथ साथ पेशेंट प्रोटेक्शन एक्ट भी हो। मिड डे मील रसोईया को 12 महीने मानदेय देने की तैयारी में सरकार। पीएम पोषण योजना के तहत कार्यरत महिला रसोईया एवं सहायिका को आगामी वित्तीय वर्ष तेईस चौबीस से साल में 12 महीने का मानदेय मिल सकता है। राज्य सरकार इसकी तैयारी कर रही है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इसे लेकर प्रस्ताव तैयार कर लिया है। अभी तक खाना बनाने वाले इन महिलाओं को साल में दस माह का ही मानदेय मिलता है। अब साल में बारह महीने का मानदेय देने पर अतिरिक्त राशि का भुगतान राज्य बजट से किया जाएगा। Jharkhand की बेटी को मिला डेयरी क्षेत्र में राष्ट्रीय सम्मान। Jharkhand राज्य सहकारी दुग्ध उत्पादन महासंघ के देवघर इकाई से जुड़ी महिला दुग्ध उत्पादन निकिता कुमारी को 16 मार्च 2023 को गांधीनगर, गुजरात में आयोजित इंडियन डेयरी एसोसिएशन के उनचासवां डेयरी इंडस्ट्री कॉन्फ्रेंस कार्यक्रम में पूर्वी क्षेत्र से सम्मानित किया गया है। निकिता को डेयरी के क्षेत्र में उम्दा कार्य करने के लिए सम्मानित किया गया। गढ़वा ने साहेबगंज को पाँच विकेट से हराया। Jharkhand स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन की ओर से आयोजित senior inter district plate group tournament 2022-23 Randhir Verma trophy के तहत ग्रुप बी का चौथा मैच गुरुवार को केकेएन स्टेडियम में साहेबगंज और गढ़वा के बीच खेला गया। इस मैच में गढ़वा की टीम ने साहेबगंज को पाँच विकेट से हरा दिया है। बता दें, साहेबगंज टीम के कप्तान सुधांशु राजन ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। वहीं 22 ओवर में ही पूरी टीम 145 रनों पर सिमट गई। मैट्रिक का छात्र मिला कोविड 19 पॉजिटिव। देवघर के सदर अस्पताल में कोविड 19 की जांच में उत्क्रमित प्लस टू विद्यालय झालर में पढ़ रहे दसवीं का एक छात्र कोरोना पॉजिटिव मिला है। उसकी 20 मार्च से मैट्रिक की परीक्षा है। उसका सेंटर महेशमा उच्च विद्यालय में है। बता दें, जांच के दौरान कोरोना संक्रमित होने की पुष्टि के बाद तुरंत इसकी जानकारी जिला महामारी विशेषज्ञ डॉक्टर मनीष शेखर को दी गई।
इसकी जानकारी मिलने के बाद तुरंत अस्पताल पहुंचकर जिला महामारी विशेषज्ञ ने संक्रमित छात्र से ट्रेवल हिस्ट्री ली। उधर छात्र ने कहा है कि बुधवार से सर्दी, खांसी, बुखार और सिरदर्द हो रहा था। दामोदर नदी को प्रदूषण मुक्त करने की पहल शुरू। नमामि गंगे परियोजना के तहत Jharkhand के साहेबगंज और राजमहल में गंगा नदी के प्रदूषण स्तर को न्यूनतम स्तर तक ले जाने में कामयाब राज्य सरकार ने अब दामोदर नदी के प्रवाह को अविरल और प्रदूषण मुक्त करने की दिशा में काम शुरू कर लिया है। बता दें, भारत सरकार के राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के तहत Jharkhand में बहने वाली दामोदर को स्वच्छ करने का बीड़ा उठाया गया है। इसके लिए धनबाद, रामगढ़ और फुसरो नगर निकाय के सभी नालों और अन्य जल स्रोतों के जल को एसटीपी से शुद्ध बनाकर ही दामोदर नदी में जाने देने का निर्देश दिया गया है। लातेहार के शांति जंगल से पाँच लाख का इनामी जोनल कमांडर गिरफ्तार। लातेहार में पाँच लाख का इनामी नक्सली लीडर शीतल मोची उर्फ शीतल रविदास को पुलिस ने गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। बता दें, पुलिस अधीक्षक अंजनी अंजल ने पत्रकारों को बताया है कि लगातार सूचनाएं मिल रही थी कि बालूमाथ थाना क्षेत्र के शांति जंगल एवं आसपास के क्षेत्र में भाकपा माओवादी के रीजनल कमांडर रविंद्र गांझू का दस्ता भ्रमणशील है। बताया गया है कि रीजनल कमांडर रविंद्र गांझू के दस्ता द्वारा बालूमाथ के कोयला व्यवसायी, ईट भट्ठा मालिक, ठेकेदार समेत अन्य व्यवसायियों से रंगदारी और लेवी वसूलने का कार्य किया जा रहा है। कुपोषण के खिलाफ जंग में गुमला तीन साल से नंबर वन। पोषण माह गतिविधियों के संचालन में गुमला जिला पिछले तीन साल से पूरे Jharkhand में अव्वल है। बता दें, वित्तीय वर्ष 2020-21 तथा 21-22 की तरह ही वित्तीय वर्ष 2022-23 में भी पोषण माह गतिविधियों के संचालन में गुमला जिला को प्रथम स्थान मिला है। वहीं दूसरे स्थान पर देवघर, तीसरे स्थान पर dumka और चौथे स्थान पर पलामू और पांचवें स्थान पर लातेहार जिला रहा है। बता दें कि बच्चों में कुपोषण की समस्याओं को दूर करने तथा गर्भवती महिलाओं को खान पान में पौष्टिक आहार का सेवन कर खुद को और जन्म लेने वाले बच्चों को कुपोषण से दूर रखने के लिए समाज कल्याण विभाग द्वारा हर साल सितंबर माह में पूरे माह पोषण अभियान चलाया जाता है। सिमडेगा की रोपनी और खूंटी की अलबेला का हॉकी टीम के नेशनल कैंप में ट्रायल के लिए सिलेक्शन। सीनियर भारतीय महिला हॉकी टीम के राष्ट्रीय कैंप में सिमडेगा की बेटी रोपनी और खूंटी की अलबेला का चयन हुआ है। बता दें कि साइंस सेंटर बेंगलुरु में सीनियर भारतीय महिला हॉकी टीम का 12 फरवरी से 26 मार्च तक राष्ट्रीय कैंप चल रहा है। कैंप में चयन के लिए सिमडेगा की बेटी रोपनी कुमारी और खूंटी की अलबेला रानी टोप्पो को आमंत्रण किया गया। बता दें कि इस राष्ट्रीय कैंप में नेशनल टीम का सिलेक्शन होना है, जो फिर मैच खेलने के लिए बाहर जाएंगी।
Jharkhand के गढ़वा में तेंदुए के बाद अब आया बाघ, विभाग अलर्ट। Jharkhand के गढ़वा में तेंदुए के बाद अब बाघ आया है। पिछले दिनों छत्तीसगढ़ के गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान से निकलकर बलरामपुर वन परिक्षेत्र में मवेशियों का शिकार कर दहशत फैलाने वाला बाघ गढ़वा दक्षिणी वन क्षेत्र के बड़गढ़ इलाकों तक पहुँच गया। हालाँकि अभी तक बाघ ने सिर्फ मवेशियों का ही शिकार किया है, लेकिन गढ़वा दक्षिणी वन क्षेत्र में बाघ के आने की सूचना के बाद वन विभाग अलर्ट हो गया है। लोगों को बाघ से बचने के लिए गुरुवार से वन विभाग की टीम ने बड़गढ़ और भंडरिया क्षेत्र के विभिन्न गांवों में लोगों को जागरूक करने के लिए ध्वनि विस्तारक यंत्र से प्रचार प्रसार किया। वहीं लोगों को सावधानी बरतने की अपील करते हुए जंगलों में जाने से बचने की सलाह दी गई। अल्पसंख्यक शिक्षण संस्थानों को होल्डिंग टैक्स में राहत। मांडर की विधायक शिल्पी नेहा तिर्की ने अल्पसंख्यक शिक्षण संस्थानों के होल्डिंग टैक्स में नगर निकाय द्वारा की गई अप्रत्याशित वृद्धि मामले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा सकारात्मक कदम उठाने की सराहना की है। इस संदर्भ में गुरुवार को शिल्पी नेहा तिर्की ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से विधानसभा स्थित उनके कक्ष में मुलाकात की और उनके द्वारा दिए गए निर्देश के लिए आभार जताया। बता दें, विधायक शिल्पी नेहा तिर्की ने कहा है कि रांची नगर निगम द्वारा रांची जिले के अल्पसंख्यक शिक्षण संस्थानों को होल्डिंग टैक्स में कई गुना वृद्धि कर दी गई थी, जो अव्यवहारिक था, जबकि अनेक अल्पसंख्यक शिक्षण संस्थान काफ़ी कम शुल्क में छात्र छात्राओं को पढ़ाते हैं। पलामू में इप्टा का पंद्रहवां राष्ट्रीय सम्मेलन आज से। इप्टा का पंद्रहवां राष्ट्रीय सम्मेलन पलामू के मेदिनीनगर में 17 मार्च से 19 मार्च 2023 तक होने जा रहा है। इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। इसमें Jharkhand और दूसरे राज्यों से भी इप्टा से जुड़े हुए कलाकार, साहित्यकार व बुद्धिजीवी पहुँच रहे हैं। बता दें, इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए रांची इप्टा से भी 10 लोगों की टीम 17 मार्च को रांची से मेदिनीनगर के लिए रवाना होगी। इसकी जानकारी रांची जिला इप्टा के अध्यक्ष पंकज मित्रा ने दी है। देश में चार महीने बाद एक दिन में कोरोना के 700 केस, अलर्ट जारी। देश में एक बार फिर से कोरोना के मामलों में इजाफा हो रहा है। भारत में करीब चार महीने बाद 700 नए मामले सामने आए हैं। बता दें, पिछले 24 घंटे में देश में कोरोना के सात सौ चौवन नए मामले सामने आए। इससे चिंतित केंद्र सरकार के स्वास्थ्य सचिव ने छह राज्यों को चिट्ठी लिखी है। चिट्ठी में कहा गया है कि पिछले कुछ महीने में कोविड के केस में कमी आई थी, लेकिन पिछले एक हफ्ते से केस में अचानक बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। ऐसे में राज्य सरकारें कोरोना के बढ़ते मामलों को कंट्रोल करने पर ध्यान दें। दरअसल केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने जिन छह राज्यों को चिट्ठी लिखी है, उनमें महाराष्ट्र, गुजरात, तेलंगाना, तमिलनाडु, केरल और कर्नाटक शामिल हैं। स्वास्थ्य सचिव ने चिट्ठी में कहा है कि 15 मार्च तक आते आते केस में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है।
रामनवमी को लेकर Ranchi पुलिस अलर्ट पर। रामनवमी को लेकर Ranchi पुलिस अलर्ट पर है। पुलिस की नजर सोशल मीडिया पर टिकी है। वैसे तत्व जो सांप्रदायिकता से जुड़े हुए पोस्ट करके माहौल को खराब करने की कोशिश कर रहे हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई भी की जा रही है। इसी कड़ी में Ranchi पुलिस ने सोशल मीडिया पर आपत्तिजनक पोस्ट करने वाले के खिलाफ मामला दर्ज किया है। जानकारी के अनुसार रक्षक नाम से बने यूजर आईडी के जरिए सोशल मीडिया पर भ्रामक, भड़काऊ, हिंसक और आपत्तिजनक वीडियो और फोटोग्राफ के साथ साथ कुछ संवाद भी पोस्ट किया गया था, जिसके बाद Ranchi पुलिस ने विनीत कुमार नाम के एक युवक के खिलाफ मामला दर्ज किया है। राहुल गांधी Ranchi आएंगे, अप्रैल में रैली। भारत जोड़ो यात्रा की सफलता के बाद कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी अप्रैल माह में Ranchi आने वाले हैं। राहुल Ranchi में एक रैली को संबोधित करेंगे। प्रदेश नेतृत्व तो इसकी तैयारी में जुट गया है। प्रदेश अध्यक्ष ने भी इसकी पुष्टि की है। मालूम हो कि इससे पहले विधानसभा चुनाव 2019 के दूसरे चरण में प्रचार अभियान को लेकर राहुल गांधी Jharkhand आए थे। पार्टी से मिली जानकारी के मुताबिक राहुल गांधी की Ranchi में प्रस्तावित रैली की तिथि और स्थान को लेकर अभी फैसला नहीं हो पाया है। राम, रावण और तीर धनुष किसके पास? जेएमएम बीजेपी में बहस। सदन में भगवान राम का तीर धनुष किसके पास है, इस पर जोरदार बहस हुआ। जेएमएम विधायक मंगल कालिंदी ने कहा है, बीजेपी के लोग झूठे ही राम का नाम लेते रहते हैं, इन्हें हक नहीं है। असली राम भक्त हम लोग के पास हैं, क्योंकि भगवान राम का तीर धनुष हमारे पास है। इन लोगों का काम राम राम जपना, पराया माल अपना की नीति है। इसका बीजेपी विधायक भानु प्रताप शाही और सीपी सिन्हा ने विरोध किया। उन्होंने कहा है कि राम का असली तीर धनुष बीजेपी के पास है, जेएमएम के पास रावण का तीर धनुष है। Jharkhand में जल्द निकलेगी सहायक प्राध्यापकों की बहाली। Jharkhand के विश्वविद्यालय में सहायक प्राध्यापकों के लिए जल्द बहाली निकाली जाएगी। इसके लिए उच्च शिक्षा एवं तकनीकी विभाग कार्मिक विभाग के साथ मिलकर काम कर रहा है। विभाग के पदाधिकारियों की माने तो बहुत जल्द सहायक प्राध्यापकों की बहाली निकाली जाएगी। इसके लिए राज्य के सभी विश्वविद्यालयों से डाटा मंगाया गया था। लगभग विश्वविद्यालय से इसका डाटा उच्च शिक्षा एवं तकनीकी विभाग को भेज दिया गया है। उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग से मिली जानकारी के अनुसार पूर्व में जेपीएससी को डेटा भेजा गया था, जिसमें सहायक प्राध्यापक के लिए 1125, एसोसिएट प्रोफेसर के लिए एक सौ छियासठ और प्रोफेसर के लिए बहत्तर रिक्तियों से संबंधित जानकारी दी गई थी। Jharkhand में डीप बोरिंग की मांग को लेकर दीपिका पांडे सिंह ने कृषि मंत्री को घेरा। मुख्य विपक्षी दल भाजपा के शोर शराबे के बीच प्रश्नकाल के दौरान कांग्रेस विधायक दीपिका पांडे सिंह ने सरकार से पूछा है कि क्या यह बात सही है कि भूमि की बढ़ती कीमत के कारण वर्तमान समय में किसानों द्वारा परकोलेशन ट्रैक के स्थान पर डीप बोरिंग की मांग की जा रही है।
सरकार की ओर से इस सवाल को अस्वीकारात्मक बताते हुए कहा है कि किसानों द्वारा परकोलेशन ट्रैक के साथ साथ डीप बोरिंग की भी मांग की जा रही है। कृषि मंत्री ने कहा है कि वर्ष 2022-23 में मृदा एवं जल संरक्षण योजना और जल निधि योजना के तहत परकोलेशन ट्रैक और डीप बोरिंग के निर्माण के लिए उपबंधित राशि स्वीकृति और आवंटित की जा चुकी है। साथ ही योजना का कार्य प्रगति पर है। इस जवाब पर नाराजगी व्यक्त करते हुए दीपिका पांडे सिंह ने कृषि मंत्री से पूछा है कि क्या वह बताएंगे कि डीप बोरिंग की संख्या बढ़ाई जाएगी। उन्होंने पूछा कि प्रखंड स्तर पर कितनी डीप बोरिंग की गई है और कितने का विस्तार का प्लान है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.